कि यृडल कम गई इंग्लिश नहीं हिंदेगी वीडियो और ही इंट्वी इंडिय में बथा तो इस वीडियो में थे कि हम कैसे डबल मिंस यूजर से हम डबल डाटा आप की वेल्यू इंपुट करआ सकते हैं को कैसे प्रेंट करा सकते हैं तो गई देखते हैं के एक रिखा र I will type here decimal value then I will put here %LF here also %LF then I will simply execute this compile and run and see here's the output or here's the program which I have run so I am simply timing here 55.55 see guys 55.55 it is also taking the decimal second value, right? So guys this is how we can take the double value right again I am going to take so let's go for example I am compiling and running it so I have compile here so here I am writing one two, point one two, point one two, point one two, point two and two point one two, point two and two, point two and two, point two. I have taken a simple one point look at one two, two, three, four, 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 five, five, five. So guys, simple, आप code देख सकते हैं code थोड़ा में और zoom कर देता हूं तो यह सिंपल है इसमें आप देख सकते हैं double लेना है data type का नाम लिखना है उसका variable लेना है हर किसी का ऐसी होता है उसका जो formative जो भी उसका % होता है means % जो भी इसका formating alphabet होता है आप कुछ भी कह सकते हैं उसको वह आप देखके उसे यूज कर सकते हैं यह आपको वैसे के लिए दो तीन प्रोग्राम बनाने में आपको याद हो जाता है मेरे खाल से आपको एक दो या तीन नहीं एक प्रोग्राम बनाने मे आपको इसलिए याद हो जाएगा कि आपको किसमे क्या-क्या लेना है सबस्क्राइस आज की वीडियो में इतना ही इसमें मैंने आपको बताया कि कैसे हम डबल डाटराइब का वैल्यू इंसर्ट करते हैं डबल और फ्लोट का इस बिल्कुल सेम टुसे में कोई समय अंतर नह झाल